जितनी भी इलेक्शन ऑफिसर्स की नियुक्ति होती है वो पारदर्शी तरीके से होना चाहिए।
कभी ईवीएम पर ठीकरा फोड़ते हैं, कभी इलेक्शन कमीशन पर। ये इनकी पुरानी आदत है।
दिन में ढूंढ लेंगे कहीं से एक गुलाम को जो उनकी पूरी तरह से बात मानेगा और पूरा चुनाव कंट्रोल करेगा।
जहाँ तक अरुण गोयल जी के इस्तीफे की बात है, ताज्जुब की बात है।
तो देश विदेश की 40 बड़ी खबरें तेज रफ्तार से आपने देखी। अब वक्त हो गया आज की बड़ी खबर की डिटेल्स पड़ताल का। देखिए, 24 के चुनाव को लेकर एनडीए से लेकर India तक तैयारियों में इस वक्त जुटा हुआ है और इस बीच यहां सबसे बड़ा सवाल यह भी खड़ा हो जाता है कि आखिर लोकसभा चुनाव होंगे कब? क्या चुनाव की तारीखों के ऐलान में देरी होना कंफर्म है? ऐसा इसीलिए क्योंकि चुनाव आयुक्त अरुण गोयल के इस्तीफे के बाद सियासत की जो नई कहानी है वो यहीं से शुरू हो गई है। कोई कह रहा है कि सरकार से मतभेद था जिस वजह से इस्तीफा हुआ, कोई ये कह रहा है कि सीईसी से तनाव की वजह से इस्तीफा हुआ है, तो कईयों ने गोयल के चुनाव लड़ने तक की अटकलें लगा दी हैं। मगर सवाल है कि क्या लोकसभा चुनाव की तारीखों पर भी इलेक्शन कमीशन के इस्तीफे का असर होने जा रहा है? क्या चुनाव की तारीखें क्या चुनौती बन गई है? और इसी सवाल का जवाब जानेंगे। हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी भी इस वक्त जुड़ गए हैं, इस स्क्रीन पर उन्हें आप देख रहे हैं। हमारे साथ निपुण सहगल हैं, इनसे भी हम बात करेंगे और साथ ही अंकित गुप्ता को भी दूसरी तरफ आप देख रहे हैं। दोनों का मैं रुख करूंगी, आपसे बातचीत की शुरुआत होगी, लेकिन जरा उससे पहले अपने दर्शकों को इस वक्त की बड़ी खबर बता देते हैं। और बड़ी खबर जो है वो इसी से जुड़ी हुई है। चुनाव की तारीखों के ऐलान पर यह बड़ा बड़ा अपडेट आपको हम दे दें। 15 मार्च तक तारीख के ऐलान पर सस्पेंस अभी बना हुआ है। 15 मार्च तक चुनाव आयुक्त की नियुक्ति संभव है। आयोग में खाली 2 पदों को भरने की कोशिश की जा रही है। नियुक्ति के बाद ही तारीखों का ऐलान होगा। तो जब तक नियुक्ति नहीं होती तब तक तारीखों के ऐलान पर संशय बना हुआ है, सस्पेंस बना हुआ है और इसीलिए सवाल ये कि आखिर चुनाव की तारीखों पर अभी सस्पेंस। लेकिन अब आप ये समझिए कि ये सस्पेंस है क्यों। आपको इस बड़ी स्क्रीन के जरिए कुछ महत्वपूर्ण बातें बताते हैं कि आखिर चुनाव की तारीखों को लेकर यह सस्पेंस बना हुआ क्यों है। सबसे पहली बात, खबर थी 15 मार्च तक तारीखों का ऐलान हो जाएगा। हुआ क्या, सिर्फ एक सदस्यीय सीईसी बची हुई है। दूसरी तरफ चर्चा क्या है कि 15 मार्च तक दोनों खाली पद जो हैं वो भरे जाएंगे और मतलब इसका यह हुआ कि चुनाव की तारीखों में इसके ऐलान में देरी होगी। तो चुनाव की तारीखों पर यह फिलहाल पूरी तस्वीर आप समझ सकते हैं कि खबर क्या थी, हुआ क्या, क्यों आखिर इस पर चर्चा और इसका मतलब क्या हो सकता है। लेकिन चुनाव आयोग की तस्वीर अब आप जरा समझिए, यहां पर आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। देखिए, राजीव कुमार मुख्य चुनाव आयुक्त, मौजूदा चुनाव आयुक्त पद खाली है, 8 मार्च को इन्होंने इस्तीफा दे दिया। दूसरी तरफ चुनाव आयुक्त रिटायर 15 फरवरी को पद खाली। तो ये जो दो पद हैं इन्हें भरा जाएगा, इनकी नियुक्ति होगी और इसीलिए इस तरह के कयास लगाए जा रहे हैं कि जो अभी तक खबर आ रही थी कि 15 मार्च की वो तारीख, उसमें डिले हो सकता है, देरी हो सकती है, ये कैसे संभव होगा और अभी जानकारी क्या है हमारे पास, आइए आपको सीधे लिए चलती हूँ। सबसे पहले अंकित का रुख करेंगे। अंकित, खबर क्या मिल रही है अंदर से, क्योंकि अब तो चुनाव की तारीखों को लेकर जो कहा जा रहा था कि 15 मार्च तक सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, संशय बन गया है उस पर।
जी बिल्कुल, एक संशय की स्थिति तो जरूर बन गई है, क्योंकि अरुण गोयल ने जब इस्तीफा दिया है उससे अगर पहले तक की मैं बात करता हूं तो हमारे पास में सूत्रों से यही जानकारी थी कि 14 मार्च या 15 मार्च को चुनावों की तारीखों का ऐलान हो जाएगा। लेकिन अरुण गोयल के इस्तीफा देने के बाद में उस स्थिति में थोड़ा सा बदलाव आया है। कैसे? देखिए, पहले तो जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, ऐसा नहीं है कि वो चुनावों की तारीखों का ऐलान नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी जब जो 3 सदस्यीय पैनल होता है जो कि चुनाव का पूरा जो निगरानी करता है, इलेक्शन कमीशन में 3 सदस्यीय पैनल होता है, मुख्य चुनाव आयुक्त और उसके साथ में 2 जो चुनाव आयुक्त और होते हैं। तो ऐसे में आज की तारीख में सिर्फ मुख्य चुनाव आयुक्त बचे हैं, बाकी दोनों पद खाली हैं। तो आइडियल सिचुएशन यही होती है कि जब जो है पैनल पूरा हो तभी चुनावों की तारीखों का ऐलान हो, और वो तारीखों का ऐलान कब हो सकता है, अगर हम इस लिहाज से बात करें तो वो तब हो सकता है जब दोनों वैकेंसीज बढ़ जाएं।
बिल्कुल ठीक है,
जी
बिल्कुल देखना होगा नियुक्ति होती है कब, आखिर ये कंफर्म होगा कि चुनाव कब होने जा रहे हैं। नजर रखिएगा, मैं आपके पास आऊंगी, निपुण भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन एक और बड़ी खबर आ रही है, चुनाव आयुक्त के नाम पर जल्द मुहर लग सकती है। 14 मार्च तक नाम पर मुहर संभव है, सूत्र ऐसी जानकारी दे रहे हैं। चयन समिति की 14 मार्च को बैठक होनी है, दोपहर बाद कमेटी की ये बैठक होगी, पीएम, कैबिनेट मंत्री इसमें मौजूद रहेंगे। तो देखिए, जिस तरीके से नियुक्ति को लेकर अभी जो खबर मिल रही है, चुनाव आयुक्त के नाम पर जल्द जल्द से जल्द मुहर लग जाएगी। 14 मार्च तक मुहर लगना संभव इस लिहाज से क्योंकि एक बैठक होने जा रही है और इस बैठक में काफी कुछ क्लियर होगा। अंकित, इस बैठक पर भी अब नजर रहेगी, क्या जानकारी, क्या होना है इस बैठक में, और कहा जा रहा है कि नाम तय हो जाएगा इस बैठक में।
जी बिल्कुल, देखिए जानकारी हमारे पास में यही आ रही है कि 14 की देर शाम ये बैठक हो सकती है, जिसमें जो है 3 सदस्यीय ये कमेटी है। पहले इसमें 4 सदस्य होते थे, लेकिन अब 3 सदस्य हैं, क्योंकि मुख्य न्यायाधीश जो होते थे उनको इस कमेटी से हटा दिया गया है और अभी जो संसद में जो इसको लेकर के कानून बन चुका है और उसको लेकर भी जो है अलग सवाल खड़े हो रहे हैं। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ मौजूदा कमेटी की, तो प्रधानमंत्री, उसके अलावा एक कैबिनेट मंत्री जैसी जानकारी मिल रही है, अर्जुन राम मेघवाल जो कि जो कानून मंत्री हैं वो इस बैठक में शामिल होंगे, और तीसरा जो नाम है वो है लोकसभा में विपक्ष के नेता, और वो कौन है? अधीर रंजन चौधरी। तो ये वो 3 लोग हैं जो इस बैठक में शामिल होंगे और जो चुनाव आयोग की जो वैकेंसीज हैं, दोनों वैकेंसीज उनको भरेंगे। और सूत्र इसी बात की जानकारी दे रहे हैं कि 14 की देर शाम ये बैठक हो सकती है, लेकिन वहां पर एक क्लॉज ये आ रहा है कि अगर प्रधानमंत्री के जो कोई और कार्यक्रम नहीं होता है, लेकिन फिर भी क्योंकि एक महत्वपूर्ण मुद्दा है, लिहाजा कहा यह जा रहा है कि 15 तारीख से पहले नए चुनाव आयुक्तों के नामों का ऐलान हो जाएगा।
जी
जी।
ठीक है, तो 15 तारीख से पहले नियुक्ति को लेकर ऐलान हो जाएगा और चुनाव की तारीखें भी तय की जाएंगी, ऐसी जानकारी फिलहाल। चुनाव आयुक्त की नियुक्ति पर supreme court में अर्जी दाखिल की गई है। Congress ने सरकार के खिलाफ ये अर्जी लगाई है। नियुक्ति से सरकार को दूर रहने की अपील की। चयन समिति में CJI जरूर हो, Congress का यह कहना है। supreme court ने अर्जी पर औपचारिक मेल मांगा है बाकायदा। तो इस वक्त ये बड़ी खबर है, Congress की तरफ से ये अर्जी चुनाव आयुक्त की नियुक्ति को लेकर supreme court में दाखिल की गई है और इसमें कहा गया कि सरकार इस नियुक्ति से दूर रहे।
मैंने पिटीशन करी है कि इनके जो ऑर्डर है इनको रिस्ट्रेन करना चाहिए और जितनी भी इलेक्शन ऑफिसर्स की नियुक्ति होती है वो पारदर्शी तरीके से होना चाहिए और एक कमेटी का गठन होना चाहिए जिसमें प्रधानमंत्री, नेता प्रतिपक्ष और चीफ जस्टिस उसमें इंक्लूड होना चाहिए, जिससे इसको ट्रांसपेरेंट तरीके से संचालित किया जा सके।
तो ट्रांसपेरेंसी बनी रहे और सरकार इससे दूर रहे इस नियुक्ति प्रक्रिया से, इसे लेकर यह अर्जी दाखिल की गई है। लेकिन देखिए, अभी कई सारे सवाल हैं जो इससे जुड़े हुए हैं और इसी को लेकर सवाल तो बनता है। क्या सवाल बनता है अब आपको हम ये समझाते हैं इस पूरे मामले पर। और देखिए, क्या चुनाव तारीखों के ऐलान के लिए तीनों चुनाव आयुक्त का होना जरूरी है? यहां पर जवाब क्या है इसका कि नहीं, बिल्कुल ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर तारीखों का ऐलान होना है तो उसके लिए तीनों चुनाव आयुक्तों का वहां पर रहना जरूरी है। अब दूसरा सवाल, चुनाव तारीखों के ऐलान के बाद खाली पड़े इलेक्शन कमिश्नर के पद नहीं भरे जा सकते हैं, तो इसका जवाब है सीईसी की इजाजत इसमें जरूरी होगी, इजाजत लेनी होगी तभी ये संभव हो पाएगा। तो ये भी एक महत्वपूर्ण सवाल है जो आपके मन में भी उठ रहा होगा। और अब इस पूरे मामले पर हम रुख कर लेते हैं। निपुण सहगल इस तरह के खबरों को बहुत बेहतरीन तरीके से हमारे दर्शकों को समझाते हैं। निपुण, अब इसमें कई असमंजस बनता हुआ फिलहाल दिखाई दे रहा है कि कहीं देरी ना हो जाए, और इसकी वजह यह तो नहीं है क्योंकि नियुक्ति होती भी है अभी या नहीं हो पाएगी, इस पर एक सवाल, आपका आंकलन क्या कहता है?
देखिए, बहुत सारे आपने सही कहा कि असमंजस की स्थिति बनती है जब ऐसी एक जटिल परिस्थिति बनती हुई दिखाई देती है। तो पहली बात तो मैं ये कहूंगा कि आपने कहा कि Congress ने याचिका दाखिल की है।
जी।
जया ठाकुर अपनी निजी कैपेसिटी में याचिकाएं दाखिल करती हैं, supreme court में कई याचिकाएं दाखिल कर चुकी हैं। तो Congress ने आधिकारिक रूप से याचिका दाखिल की है या नहीं की है, ये नहीं कहा जा सकता है। दूसरी बात कि ये याचिका जरूर दाखिल हो गई है, लेकिन लोकतंत्र में चुनाव, और वो भी आम चुनाव, लोकसभा का चुनाव एक बहुत अहम विषय है, जहां पर कि सिर्फ एक आवेदन आने के चलते कि supreme court ऐसा करे कि सरकार का दखल ना हो नियुक्ति में, या जो नया कानून बनाया संसद ने उसको स्थगित कर दे, रद्द कर दे, ये विस्तार से सुनने के मुद्दे हैं। सिर्फ एक आवेदन आ जाने के चलते supreme court ये कह देगा कि सरकार कोई नियुक्ति ना करे, मुझे इसकी संभावना बहुत कम लगती है।
supreme court सुनेगा जरूर, लेकिन यही कहेगा कि आज जो कानून है जिसे दिसंबर में संसद ने पास किया था वो एग्जिस्टिंग लॉ है, वो देश का कानून है और उसको रद्द करने के लिए या उसको उसमें कोई सुधार करने के लिए विस्तृत सुनवाई की जरूरत है। ये मौका नहीं है जहां पर कि विस्तार से सुनवाई हो सकेगी। तो मुझे नहीं लगता कि सरकार जो नियुक्ति करने जा रही है उसमें कोर्ट की तरफ से कोई रोक या बंदिश लगने वाली है। बस ये देखना है कि 14 या 15 मार्च तक अगर सरकार नियुक्ति कर पाती है तो उसके बाद चुनाव की तारीखों का ऐलान हो जाएगा।
अंकित, देखिए, भले ही Congress इसमें अपना स्टैंड खोज रही हो और Congress ने ये अपील दाखिल कर दी हो कोर्ट में, लेकिन यहाँ पर निपुण कह रहे हैं कि इससे बहुत फायदा होने वाला नहीं है। जो प्रक्रिया है वो उसी तरीके से चलेगी, क्योंकि Congress मांग कर रही है कि सरकार का दखल ना हो इस प्रक्रिया में।
देखिए, Congress की तरफ से भी लगातार कहा जा रहा है और जो याचिकाकर्ता हैं वो भी यही कह रही हैं कि जो जैसे पहले नियुक्ति हो रही थी जिसका मैं जिक्र कर रहा था और निपुण ने भी उसी बात का जिक्र किया है कि पहले जो कमेटी होती थी उसमें मुख्य न्यायाधीश का नाम शामिल होता था, लेकिन केंद्र सरकार अभी जो कानून लेकर के आई पिछले सत्र के दौरान और वो अमेंडमेंट कर दिया, मुख्य न्यायाधीश का नाम उस कमेटी से हट गया। तो यही जो है अब ये यहाँ जो विपक्ष है वो ये कह रहा है कि मुख्य न्यायाधीश का नाम क्यों हटाया गया, सरकार अपने चुने हुए आदमी को बैठाना चाह रही है। लेकिन देखिए, वो कानूनी चीजें हैं, वो संवैधानिक चीजें वो अलग हैं, लेकिन जिस बात का जिक्र निपुण ने किया ना कि यहां पर कोई संवैधानिक रोक जो है लगती नहीं है, क्योंकि अगर जो है जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं यानी कि सीसी, अगर वो चाहें तो चुनावों की तारीखों का ऐलान वो अपने हिसाब से कर सकते हैं और वहां कोई रोक नहीं है।
ओके
हाँ, ये कौन कमेटी में हो कौन ना हो वो तमाम मुद्दे जो बाद में भी विचार किए जा सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि चुनावों की तारीख टल जाए, चुनावी प्रक्रिया टल जाए, ये ऐसा होता मुमकिन नहीं है। और इसी वजह से माना क्या जा रहा है, यहां पर एक महत्वपूर्ण चीज दोहराना चाहूंगा, माना यह जा रहा है कि 15 तारीख तक दोनों चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति हो जाएगी और उसके अगले 1-2 दिनों के दौरान यह महत्वपूर्ण जानकारी निकल के सामने आई है कि मुमकिन है, फिर मैं दोहरा रहा हूं, मुमकिन है कि 16 मार्च को चुनावों की तारीखों का ऐलान भी हो जाए।
जी, ठीक है, ओके ठीक है।
जी।
निपुण, जरा हमारे दर्शकों को समझाइएगा ये विस्तार से कि आखिर इसकी प्रक्रिया क्या है, कानून क्या कहता है, कानूनन क्या होना चाहिए।
देखिए, बिल्कुल मैं बार बार इस अंकित की बात में दखल देना चाह रहा था। चीफ जस्टिस कभी भी इस कमेटी में नहीं थे पहले भी।
ओके।
पिछले साल मार्च में supreme court ने आदेश दिया था association for democratic reform, CPM, Jaya Thakur ऐसे कई याचिकाकर्ताओं की याचिका पर कि इसको न्यूट्रल बनाने के लिए चीफ जस्टिस का भी कमेटी में होना जरूरी है। चीफ जस्टिस को शामिल किया था कमेटी में supreme court ने, लेकिन इससे पहले कि ये नई कोई कमेटी बनती और कोई चुनाव आयुक्त का चयन होता, उससे पहले सरकार ने एक नया कानून संसद में पास कराया जिसमें से कि चीफ जस्टिस को हटा के उनकी जगह एक कैबिनेट मंत्री को रख दिया। तो यही आज की तारीख में एक कानून है जो संसद ने पास किया है। supreme court ने एक जजमेंट जरूर दिया था कि चीफ जस्टिस को शामिल करें, लेकिन उस पर कभी अमल हो नहीं पाया।
जी
अब आज की तारीख में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में एक बैठक होगी जिसमें उनके चुने हुए एक मंत्री, कैबिनेट मंत्री शामिल होंगे और नेता विपक्ष की हैसियत से अधीर रंजन चौधरी शामिल होंगे। इन तीनों लोगों को जो अधिकारियों का पैनल इस समय उपलब्ध है, जो वरिष्ठतम और योग्य रिटायर्ड अधिकारियों का एक पैनल है, वहां से चयन करना होगा और सारे गुण दोष देखे जाएंगे, जिसमें नेता विपक्ष की भी राय ली जाएगी और जब सबकी सहमति बनेगी उन लोगों को नियुक्त कर दिया जाएगा और उसकी अधिसूचना राष्ट्रपति जारी कर देंगे। राष्ट्रपति भवन से अधिसूचना जारी हो जाएगी।
ठीक है।
लेकिन जैसा अंकित बता रहे थे कि सिर्फ इस वजह से कि चुनाव आयुक्त नियुक्त नहीं हो पाएंगे, चुनाव की प्रक्रिया भी नहीं रुक जाएगी। मुख्य चुनाव आयुक्त चाहे तो ऐलान कर सकते हैं।
ठीक है, मुख्य चुनाव आयुक्त चाहें तो ऐलान कर सकते हैं। अब देखना होगा कि इस मामले में होता क्या है। बड़ी खबर आपको बता देते हैं, चुनाव आयुक्त अरुण गोयल के इस्तीफे और नए चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति के मामले पर विपक्ष सरकार पर इस वक्त हमलावर है। आप सुनिए विपक्ष का क्या आरोप है इसे लेकर।
नया आदमी bjp का कोई वार्ड अध्यक्ष को वहां लगा देंगे नौकरी को, और क्या कर सकते हैं जो उनकी पूरी तरह से बात मानेगा और पूरा चुनाव कंट्रोल करेगा।
एक ऐसा इलेक्शन कमिश्नर जिसको भारतीय जनता पार्टी ने खुद अपॉइंट किया, जो उनका आदमी था, जिसके अपॉइंटमेंट को डिफेंड करने के लिए भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार supreme court तक गई, आज उस इलेक्शन कमिश्नर ने इस्तीफा दे दिया है।
जहां तक अरुण गोयल जी के इस्तीफे की बात है, ताज्जुब की बात है, जो अहम बात है जो देश के सामने आनी चाहिए कि इस देश में जो जैसे एक मकान की नींव होती है, इस देश की नींव हमारा संविधान है।
लेकिन एक चुनाव आयुक्त TN Seshan भी आए थे, जिन्होंने रुतबा बताया था देश को कि चुनाव आयुक्त क्या होता है। अब वो ज़मीर वाले लोग हैं या नहीं है, मैं तो नहीं कह सकता।
तो देखिए, इस मामले पे अब सियासत भी खूब हो रही है। आपने सुना विपक्ष किस तरीके से एकजुट होकर सरकार पर हमलावर है। इस पर बात करने के लिए सीधे अंकित का रुख कर लेते हैं। अंकित, क्योंकि इस मामले पर सियासत ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता और विपक्ष एक सुर में आरोप लगा रहा है सीधे सरकार पर, सरकार की मंशा पर।
देखिए, ये जब जो कानून यहाँ से जो लोकसभा से पास हुआ था और संसद के दोनों सदनों से पास हुआ था, तो उसी दौरान से विपक्ष लगातार हमलावर है। वजह क्या थी, जिस बात का जिक्र निपुण कर रहे थे कि पिछले साल जो supreme court का ऑर्डर आया था, उस ऑर्डर में साफ तौर पर कहा गया था कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति वाली जो भी कमेटी होगी उसमें मुख्य न्यायाधीश शामिल होंगे, और उसी के बाद से वो ऑर्डर जो प्रिवेल कर रहा था। उसी के बाद में सरकार एक कानून लेकर के आई जिसमें यह कहा कि मुख्य न्यायाधीश नहीं होंगे बल्कि एक कैबिनेट मिनिस्टर होंगे, और उसी को लेकर के जो है विपक्ष लगातार हमलावर था और आज भी वही हमला जारी है।
विपक्ष की तरफ से ये कहा जा रहा है कि देखिए, एक तो प्रधानमंत्री हो गए, दूसरे कैबिनेट मिनिस्टर हो गए, तो ऐसे में अगर जो नेता विपक्ष कोई ऑब्जेक्शन रेज करते भी हैं तो जो वहां पर बहुमत के आधार पर वो ऑब्जेक्शन खारिज हो जाएगा। तो ऐसे में तो सरकार की ही चलेगी, वही होगा जो प्रधानमंत्री चाहेंगे और उनके कैबिनेट मिनिस्टर चाहेंगे। और इस चीज को लेकर ही लगातार आपत्ति दर्ज करवाई जा रही थी।
बिल्कुल
हालांकि मामला supreme court में भी गया था, लेकिन supreme court ने भी उसमें जो है इंटरवीन करने से उस दौरान जो है फौरन यानी कि इमीडिएट रिलीफ देने से इंकार कर दिया था। हालांकि मामले की सुनवाई अभी भी लंबित है, लेकिन कुल मिलाकर के विपक्ष का जो है आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है।
ठीक है अंकित, बिल्कुल। और एक और मौका, एक बार फिर से मौका विपक्ष को मिल गया है और विपक्ष इस मौके को जाने नहीं दे रहा है।
जी।